Welcome. पिछले वीडियो में हम लोगों ने बायोस्टेट के बारे में बात किया था कि कौन-कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है ICMR JRF के लिए। आज इस वीडियो में हम लोग उसमें से एक टॉपिक को चूज़ करेंगे और पूरा उसके बारे में क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और उसका कॉन्सेप्ट को समझेंगे। मेरा यकीन है अगर आप इस पूरे वीडियो को देखते हैं तो कम से कम दो से तीन क्वेश्चंस आपका यहाँ पे कंफर्म हो जाएगा, आप इजीली उसको बना सकते हैं। तो उसमें से एक टॉपिक को हम लोग चूज़ करते हैं जिसको हम लोग कहते हैं Central Tendency, और इसमें से हम लोग मीन, मीडियन और मोड को पढ़ेंगे और उससे किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं उसको हम लोग सॉल्व करेंगे। तो इसको पढ़ने के दो तरीके हैं। या तो आप ऐसे पढ़ सकते हैं कि Central Tendency में जो है एक मैथमेटिकल एवरेज होता है जिसको हम लोग मीन कहते हैं, और एक पोजिशनल एवरेज होता है जिसको हम लोग मीडियन कहते हैं और मोड कहते हैं। क्यों हम लोग इसको पोजिशनल एवरेज कहते हैं ये हम लोग देखेंगे जब हम लोग वीडियो को आगे देखेंगे। अब अर्थमेटिक मीन, ज्योमेट्रिक मीन और हार्मोनिक मीन, इस मीन के तीन पार्ट हैं, ये टाइप हैं। या तो आप इसको इस तरह से क्लासीफाई करके पढ़िए या आप डायरेक्टली पढ़िए कि Central Tendency को हम लोग तीन तरह से मापते हैं, मीन, मीडियन और मोड। क्वेश्चंस इस तरह के टाइप और क्लासिफिकेशंस नहीं आते, क्वेश्चंस आते हैं डायरेक्ट हिट करेगा क्या, मीन कैसे निकालते हैं, मीडियन कैसे निकालते हैं और मोड कैसे निकालते हैं, मीन के जो टाइप है उसको कैसे कैलकुलेट करते हैं, मीडियन कैसे कैलकुलेट करते हैं और मोड को कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो एकदम हिट क्वेश्चंस पे जाना है, जो हॉट टॉपिक्स हैं इसमें उसको अच्छे से करना है क्योंकि आपके पास समय कम है, तो हम लोग उसी पर ध्यान देंगे। तो अगर तीनों Central Tendency ही है, मीन भी, मीडियन भी और मोड भी, तो अगर कोई डाटा आपके पास दिया हुआ है तो कहाँ कौन सा Central Tendency यूज़ करना है ये कैसे पता चलता है, कहाँ हमको मीन निकालना चाहिए, कहाँ हमको मीडियन निकालना चाहिए और कहाँ के लिए मोड सुटेबल है, इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। ये कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चन है। क्या कभी मीन, मीडियन और मोड दोनों तीनों जो है वो इक्वल हो सकता है? अगर इक्वल हो सकता है तब तो कोई भी मेजरमेंट आप ले सकते हैं, लेकिन अगर इक्वल नहीं है तो आपको जानना पड़ेगा कि कहाँ हमें मीन लेना चाहिए, कहाँ हमें मीडियन लेना चाहिए और कहाँ हमें मोड लेना चाहिए। तो अगर सिमेट्रिकल डाटा है, अगर डाटा आपका कैसा है, सिमेट्रिकली डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है, तो वहाँ तीनों मीन, मीडियन और मोड बराबर होते हैं। तो यहाँ आपको चूज़ करने का ज़रूरत नहीं है कि मीन निकालना है, मीडियन निकालना है या मोड निकालना है, तीनों ही सूटेबल है इसके लिए और कोई भी मीन आप निकाल सकते हैं, कोई भी डाटा का Central Tendency आप यूज़ कर सकते हैं, चाहे वो मीन हो, मीडियन हो या मोड हो। सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन का खास बात क्या है, ये बेल शेप्ड होता है, इसमें मीन, मीडियन और मोड तीनों बराबर होते हैं। जब भी इस तरह का ग्राफ हम लोग देखेंगे तो आपको एक बात ध्यान में रखना है, ये जो है वो फ्रीक्वेंसी है और ये आपका वेरिएबल्स हैं।
हो सकता है कि जो हम लोग आगे ग्राफ यूज़ कर रहे हों उसमें ये चीज़ें नहीं लिखी हुई हो, तो ऐसा ग्राफ जब भी हम लोग देखेंगे अभी डाटा डिस्ट्रीब्यूशन का, तो ये फ्रीक्वेंसी होता है और ये आपका वेरिएबल होता है। और सिमेट्रिकल डाटा में एक बात ध्यान रखना है कि इसमें mean is equal to median is equal to mode, इसमें तीनों जो है इक्वल होते हैं। लेकिन अगर डाटा एसिमेट्रिकल हो, अब बात यहाँ आई, यही आपके एक्चुअली जानने का विषय है। अगर डाटा एसिमेट्रिकल है तो ये बेल शेप्ड नहीं होगा। अभी ये बेल शेप्ड है, यानी कि ये सिंपल कैसा है, ऐसा है। लेकिन अगर डाटा एसिमेट्रिकल हो तो आइदर तो ये ऐसा हो जाएगा, आइदर तो ये यहाँ से ऐसा हो जाएगा। तो अगर मान लीजिए कि ये केस आता है, जैसे कि ये है, तो इसको हम लोग कहते हैं पॉजिटिव स्क्यूड, यानी कि ये कैसा डाटा है आपका, ये टेढ़ा मेढ़ा हो गया। इसका हिंदी देखेंगे, स्क्यू मतलब क्या होता है, तो होता है तिरछी नज़र से देखना, या ये क्या हो गया यहाँ से ये एबनॉर्मल हो गया, अल्टर हो गया। तो नॉर्मली होना चाहिए था कैसा, इसको ऐसा होना चाहिए था, लेकिन अभी ये क्या हो गया, एसिमेट्रिकल यहाँ से ऐसे आ गया। ऐसे केसेस को हम लोग कहेंगे पॉजिटिव स्क्यूड, यानी कि अगर राइट साइड में ये बिगड़ गया है डाटा, यानी कि नॉर्मल नहीं है, राइट साइड का क्या हो गया, ये बिगड़ गया डाटा, तो इसको हम लोग कहेंगे पॉजिटिव स्क्यूड। और अगर मान लीजिए कि लेफ्ट साइड ही बिगड़ गया, राइट साइड में जाके ऐसा हुआ है, तो इसको हम लोग कहेंगे निगेटिव स्क्यू। कई बार हमें कमेंट में भी मिला है और आप लोगों का शिकायत रहा है कि ये कंफ्यूज कर जाते हैं कौन सा पॉजिटिव है कौन सा निगेटिव है। तो सिंपल याद रखिए, अगर राइट स्क्यूड है तो उसको हम लोग पॉजिटिव कहेंगे और अगर लेफ्ट है तो उसको हम लोग निगेटिव कहेंगे। और ये आपका नॉर्मल कर्व है। इस केस में मीन, मीडियन और मोड तीनों इक्वल होते हैं, लेकिन इस केस में मीन, मीडियन, मोड इक्वल नहीं होगा। तो क्या बड़ा होगा और क्या छोटा होगा कैसे हम लोग जानेंगे? तो ज़रा हम लोग पहले ये देख लेते हैं कि मीन, मीडियन, मोड को निकालते कैसे हैं, तो बेहतर तरीके से हम समझ पाएंगे कि ये पॉजिटिव और निगेटिव जो Skewed डाटा होता है उसमें कौन बड़ा होता है और कौन छोटा होता है। अब आइए, अगर Skewed डाटा है, डिस्ट्रीब्यूशन है, तो इसमें हम लोगों को क्या निकालना चाहिए? मीन निकालना चाहिए, मीडियन निकालना चाहिए या मोड निकालना चाहिए? क्योंकि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में हमने देखा क्या, हम तीनों निकाल सकते हैं, लेकिन इस केस में अगर डाटा जो है वो Skewed डिस्ट्रीब्यूशन में हो, एसिमेट्रिकली डिस्ट्रीब्यूटेड हो, इस केस में हम लोगों के लिए जो सुटेबल होता है वो होता है मीडियन। इसमें आप मीन नहीं निकाल सकते, इसके लिए बेस्ट मेजरमेंट जो होता है Central Tendency का वो होता है आपका मीडियन होता है। लेकिन अगर आपके पास ओरिजिनल डाटा दिया हुआ हो तो उसके लिए या तो आप मीडियन निकालिए या तो आप उसको सजाइए और उसके बाद मोड निकाल लीजिए।
और अगर आपके पास ऑलरेडी कैटेगराइज डाटा है, यहाँ भी ओरिजिनल डाटा को आपको कैटेगराइज करना पड़ेगा मोड निकालने के लिए, क्योंकि मोड में हम लोग क्या देखते हैं, एक तरफ से सजाते हैं और देखते हैं कि किसका फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा है, वही आपका मोड होता है। तो अगर ऑलरेडी आपके पास डाटा कैटेगराइज है तो आप इसके लिए मोड निकाल सकते हैं और यही आपका बेस्ट तरीका है Central Tendency को ढूंढने का। तो हम लोगों ने देखा कि कहाँ हम लोगों को Central Tendency के लिए मीन यूज़ करना चाहिए, कहाँ मीडियन यूज़ करना चाहिए और कहाँ मोड यूज़ करना चाहिए। अब स्क्यूड की अगर बात करें तो हम लोग सबसे पहले पढ़ते हैं राइट स्क्यूड यानी कि पॉजिटिव Skewed डाटा। अब देखिए मीन क्या होता है, हम सब जानते हैं। मीन हम लोग कहते हैं, मान लीजिए आपके पास तीन डाटा है, फाइव, सेवन और एट है, तो मीन क्या हो गया, five plus seven plus eight by three. Median क्या हो गया, एकदम बीच में, यानी कि फाइव इधर एक है, इधर एक है, बीच में क्या आ गया आपका सेवन आ गया, ये हो गया आपका मीडियन। और मोड क्या होता है, जो कई बार आता है, इसमें तो ऐसा कुछ नहीं है, सब सिंगल सिंगल है। जब मोड निकालना होगा, मान लीजिए कि फाइव फाइव सेवन एट है, तो इसमें क्या है, फाइव आपका मोड है। तो अगर इस तरह का डाटा हो, पॉजिटिव Skewness हो, इसका क्या मतलब है कि इसका वैल्यू यहाँ से वेरिएबल गया और ये फ्रीक्वेंसी गया, यहाँ इसका क्या है, गड़बड़ है। मैं कलर चेंज कर लूँ, यहाँ पे ये स्क्यूड है, यानी कि ये होना चाहिए था एक्चुअली ऐसा, लेकिन यहाँ पे ये शिफ्ट हो गया है इधर और राइट साइड इसका गड़बड़ हो गया है। इस इस केस में अगर यहाँ ऊंचा है, इसका क्या मतलब है, ये आपका मोड है, क्योंकि सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी, यहाँ हमने क्या कहा था, ये क्या है आपका फ्रीक्वेंसी है। तो फ्रीक्वेंसी जो ऊंचा है मतलब ये आपका फ्रीक्वेंसी, सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी का डाटा है, यानी कि ये आपका मोड है और ये आपका मीन है। तो इस केस में जो पॉजिटिव स्क्यूड होता है इसमें आपका मीन सबसे बड़ा है। ऐसे केस में देखेंगे तो मीन आपका यहाँ वेरिएबल है, तो इस केस में यहाँ आपका मीन आया इस कंडीशन में, तो ये नंबर में सबसे ज़्यादा होगा और मोड सबसे कम होगा। तो ये आपको याद रखना है, मेनली जो पॉजिटिव Skewed डाटा होते हैं उसमें मीन सबसे बड़ा होता है और मोड सबसे छोटा होता है, क्योंकि मोड पहले आ गया, मीन बाद में आया और ये आपका वेरिएबल है। आपको जो याद रखना है वो ये रखना है कि जो पॉजिटिव Skewness होता है, जो पॉजिटिव यानी कि राइट साइड Skewed डाटा है, उसमें ये पहले ही अपर के तरफ चला गया है, ठीक है। अगर पहले ही अपर के तरफ चला गया है और बाद में ऐसा Skewness है, यानी कि राइट साइड Skewness है, इसका मतलब इसका जो फ्रीक्वेंसी का सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी वाला नंबर है वो पहले आ गया है। इसका मतलब आपको ये याद रखना है, इसमें मोड सबसे छोटा होगा क्योंकि ये इस वेरिएबल में पहले आ गया और मीन बाद में आएगा तो मीन क्या होगा, इससे बड़ा होगा, बीच में मीडियन रहता है। अगर ये दो बातें आपको याद हो गया तो पॉजिटिव Skewness से आने वाला जो भी आपका क्वेश्चन है वो आप बना लेंगे। अब ये निगेटिव स्क्यूड यानी कि लेफ्ट Skewed डाटा, इस केस में क्या होगा, यहाँ देखिए ये यहाँ से आया और इस साइड इसका गड़बड़ है, इसका डाटा इधर नहीं होके शिफ्ट किधर हो गया, इधर शिफ्ट हो गया, तो ये हो गया लेफ्ट Skewed डाटा। इस केस में क्या होगा, अगर इधर शिफ्ट है तो सबसे ऊंचा भाग कहाँ है, इस तरफ में है, और सबसे ऊंचा मतलब ज़्यादा फ्रीक्वेंसी का डाटा, तो ज़्यादा फ्रीक्वेंसी मतलब ये सबसे बाद में आया, तो ये है आपका वेरिएबल है। अगर यहाँ से हम लोग चलेंगे तो पहले मीन आएगा और इसके बाद मोड आएगा। इस केस में मीन आपका सबसे छोटा होगा और मोड आपका सबसे बड़ा होगा। यही चीज़ बस आपको याद रखना है। इसमें मीन क्या है, सबसे छोटा है और मोड आपका सबसे बड़ा है, बीच में मीडियन होता है, वो याद रखने का ज़रूरत नहीं है आपको। मीन और मोड याद रखेंगे तो आपको क्वेश्चंस बन जाएंगे यहाँ से। तो ये हो गया आपका निगेटिव Skewed डाटा। तो आपको दो चीज़ें याद रखना है। पॉजिटिव में क्या याद रखना है कि मीन सबसे बड़ा होगा क्योंकि मोड सबसे पहले आ जाता है, तो मोड छोटा हुआ यहाँ से देखेंगे तो, और मीन बड़ा होगा। इस केस में मोड सबसे बाद में आता है तो यहाँ से जाएंगे तो मोड यानी कि सबसे बड़ा है और मीन सबसे छोटा है। इससे किस तरह का क्वेश्चन आता है, एक क्वेश्चन देखिए अभी स्क्रीन पर है। If the distribution is negative skewed, अगर निगेटिव Skewed डाटा है तो कैसा होगा। तो निगेटिव स्क्यूड कहने का क्या मतलब हो गया, ये आपने अपना ग्राफ बनाया, निगेटिव मतलब लेफ्ट साइड इसका स्क्यूड कर गया है, तो ये ऐसे आके ऐसे होगा, यानी कि आपका मोड यहाँ पे आया, मोड यहाँ पे आया, मीडियन यहाँ पे होगा, मीन यहाँ पे होगा, ये लेफ्ट साइड में क्या है, स्क्यूड है डाटा, तो मोड क्या हो गया, बड़ा हो गया, और मीन क्या हो गया, छोटा हो गया। तो ऐसा कौन सा कंडीशन है इसमें जिसमें मोड बड़ा है और मीन छोटा है और बीच में मीडियन है? आप लोग बताइए इसमें कौन सा कंडीशन ऐसा है। दो नंबर को ध्यान से देखिए, इसमें मीन क्या है, सबसे छोटा है, यही मीन आपका छोटा है और मोड क्या है, सबसे बड़ा है। तो यही आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर होगा आपका दो नंबर। इसी केस में आपका मीन पहले आ गया, मीन छोटा हो गया और मोड क्या आया, बाद में आया, तो मोड सबसे बड़ा हो गया नंबर में, तो दो नंबर इसको सेटिस्फाई कर रहा है, इसका मतलब इसका आंसर क्या है, वो दो नंबर है। अब इस ग्राफ से अच्छे से समझ ही सकते हैं। अभी जो मैंने ग्राफ बनाया था, पहले अगर राइट साइड में ऊंचा ग्राफ बना है, लेफ्ट साइड क्या है इसका स्क्यूड है, तो ये निगेटिव Skewed डाटा है। और अगर राइट साइड में ऊंचा है मतलब ये आपका मोड है, फ्रीक्वेंसी ही तो दिखाता है मोड, सबसे ज़्यादा कौन आया है, तो यहाँ आया है, यानी कि इसका मोड क्या है, बड़ा है और मीन छोटा है। बस इतना ही याद रखना है आपको। एक और है, the mean median mode of the data set is 135, 133, 130 respectively, the distribution of data set. इसमें आपको एक्चुअली डाटा दिया हुआ है, आपको देखना है कि डिस्ट्रीब्यूशन में क्या है। तो सबसे पहले आप देख लीजिए कि बड़ा छोटा कौन सा है। इस केस में आप सबसे पहले न्यूमेरिकल पे ध्यान दीजिए, क्या न्यूमेरिक आपको दिया हुआ है। इसमें आपको क्या दिया है, मीन दिया हुआ है, मीन का वैल्यू है 135। दूसरा आपका मीडियन दिया हुआ है, मीडियन का वैल्यू है 133। इसके बाद क्या दिया है, मोड दिया है, जिसका वैल्यू क्या है आपका 130 है। इसमें यह दिखा रहा है कि मीन आपका बड़ा है और मोड आपका छोटा है, यानी कि अगर हम लोग एक्स एक्सिस में से जाएंगे तो पहले मोड आएगा, इसके बाद मीन आएगा। तो ऐसा क्या होगा, यानी कि ये पहले ही ऐसे ऊपर चला गया और लास्ट में स्क्यूड कर जाएगा, तो मोड पहले आ गया जो कि छोटा होगा, और इसके बाद मीन आएगा तो वो बड़ा होगा। यहाँ मीडियन, यहाँ मीन। तो इस डाटा को हम लोग क्या कहेंगे, ये राइट साइड में स्क्यूड किया है, यानी कि ये डाटा आपका पॉजिटिव Skewed डाटा है, यानी कि राइट साइड Skewed डाटा है। इसमें कौन सा आंसर होगा आपका, ये जो क्वेश्चंस हैं इसमें 3 नंबर देखिए, पॉजिटिव Skewed डाटा, इसका आंसर आपका पॉजिटिव Skewed डाटा होगा। ऐसे क्वेश्चंस आप बना सकते हैं। ये आपका ग्राफ है। अब ये तो हो गया आपका कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है कुछ। अब कुछ क्वेश्चन डायरेक्ट आते हैं, जैसे कि मीन हमने पढ़ा अभी, तो हमने अभी जो मीन निकाला वो एक्चुअली अर्थमेटिक मीन है। नॉर्मल हम क्या करते हैं, इसमें नंबर को जोड़ते हैं, उसको भाग दे देते हैं। मान लीजिए आपके पास 3 7 8 9 9 है, इस केस में क्या होगा, 3 plus 7 plus 8 plus 9 plus 9 1 2 3 4 5 divided by 5, ये मीन हो गया। ये मीन आपका अर्थमेटिक मीन कहलाता है। अर्थमेटिक मीन के बाद दूसरा क्या है, जियोमेट्रिक मीन है। जियोमेट्रिक मीन कहने का मतलब हो गया, ये होता है आपका कैसे, अगर आपके पास दो नंबर है, मान लीजिए 4 और 3 है, तो 4 इंटू थ्री, और रूट में जितना नंबर ये है उतना ही नंबर यहाँ पे, अगर 2 है तो यहाँ 2 हो गया, कि ये रूट ट्वेल्व इसका आंसर हो जाएगा। लेकिन अगर मान लीजिए आपके पास 3 डाटा हो, थ्री फोर फाइव। इस केस में क्या होगा, three into four into five, और ये जो रूट होगा यहाँ पे वैल्यू उसका थ्री होगा। ये होता है आपका जियोमेट्रिक मीन। जितना नंबर्स होते हैं उतना ही यहाँ पे हो जाता है। अगर ये तीन नंबर होगा तो यहाँ तीन लिखाएगा, अगर चार नंबर रहेगा तो यहाँ चार लिखाएगा। यही आपका जियोमेट्रिक मीन होता है। इसके बाद आता है आपका हार्मोनिक मीन। हार्मोनिक मीन क्या होता है? ये रेसिप्रोकल होता है अर्थमेटिक मीन का, जो इसमें होता है उसका रेसिप्रोकल है। रेसिप्रोकल करने का मतलब अर्थमेटिक मीन में हम लोग क्या करते हैं, नंबर को जोड़ते हैं, X one plus X two plus X three plus X four, और जितना नंबर रहता है उतना से डिवाइड करते हैं। लेकिन हार्मोनिक मीन में क्या करते हैं हम लोग, पहले ही नंबर को ऊपर में ही रखते हैं। अगर आपके पास चार डाटा है तो चार हम लोग ऊपर रखेंगे और इसके बाद उसको reciprocally X one plus one by X two plus one by X three plus one by X four, ऐसा हम लोग लिखते हैं। यानी कि ये रेसिप्रोकल होता है अर्थमेटिक मीन का, इसको हम लोग हार्मोनिक मीन कहते हैं। यहाँ हमने उसका फॉर्मूला लिखा हुआ है। अब इससे क्वेश्चंस कैसे आते हैं, कभी-कभी डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं। जैसे ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ICMR का, जिसमें दिया है आपको जियोमेट्रिक मीन निकालने के लिए। बहुत आसान है क्योंकि अभी अभी हमने देखा जियोमेट्रिक मीन को कैसे निकालते हैं। कैसे निकाल सकते हैं हम लोग जियोमेट्रिक मीन। इसमें दो नंबर दिए, तीन नंबर हैं, इसमें तीन नंबर हैं, थ्री फोर एटीन। तो करना क्या है, three into four into eighteen और ये यहाँ पे तीन हो जाएगा, नंबर में क्या होगा, ये तीन होगा। तो अगर इसको हम लोग मल्टीप्लाई करें, फोर थ्री ट्वेल्व, ट्वेल्व एटीन हो गया आपका टू वन सिक्स, और ये यहाँ पे इसका तीन हुआ। तो इसका वैल्यू हम लोग निकालें क्या होगा, six into six into six. अगर इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ऐसा आएगा टू वन सिक्स, दो सौ सोलह। तो इसका वैल्यू क्या हो गया आपका, सिक्स हो गया। क्या ये कोई ऑप्शन है? हाँ, फोर नंबर। तो इसका मतलब कि इसका आंसर क्या होगा आपका, ये चार नंबर इसका आंसर होगा। इस तरह से डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है ये। कुछ कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस आते हैं, कुछ फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन आते हैं जिसको आप तुरंत बना सकते हैं अगर आपको फार्मूला याद है तो। अब हम लोगों ने मीन पढ़ लिया, थोड़ा मीडियन को देख लिया। मीडियन बहुत आसान है, सबसे आसान चीज़ इसमें यही है। मीडियन कहने का मतलब बीच का वैल्यू, जितना आपके पास नंबर है एक तरफ से सजा दीजिए उसको, और सजाने के बाद जो बीच का वैल्यू है आधा आधा डिवाइड कर दीजिए। जैसे कि वहाँ यहाँ कितना है, one two three four five six seven eight nine ten twelve thirteen fourteen fifteen, fifteen में सेवन डाटा इधर होगा सेवन डाटा इधर हो गया, जो बीच में बचा यही आपका एक्चुअली क्या हो गया, मीडियन हो गया। फिफ्टी परसेंट डाटा इधर, फिफ्टी परसेंट डाटा उधर, उसको हम लोग मीडियन कहते हैं। लेकिन ये तो इवन नंबर है, अगर ये तो ऑड नंबर है एक्चुअली, अगर इवन रहा तो, अगर मान लीजिए सिक्सटीन डाटा रहा तो, अगर सिक्सटीन डाटा रहेगा बीच में दो बचेंगे, तो उन दोनों को ऐड करके और उसको दो से भाग दे देंगे, तो वो आपका हो जाएगा मीडियन। यहाँ हमने इसे फॉर्मूला लिखा हुआ है। अगर मान लीजिए कि वो नंबर क्या हुआ, ऑड हुआ, तो सिंपल है, N plus one by two करेंगे आ जाएगा। लेकिन अगर इवन हुआ तो एन बाई टू करेंगे तो वो डायरेक्ट टर्म आएगा, और N by two plus one करेंगे और दोनों को जोड़ने के बाद उसको दो से डिवाइड करेंगे तब जाके वो टर्म आएगा। इसको हम बताते हैं आपको एग्जाम्पल में तो अच्छे से समझ पाएंगे। ये जैसे देखिए ये ऑड नंबर का है तो आधा हमने ऊपर रख लिया और आधा हमने नीचे रख लिया, बीच में एक नंबर बचा। इस केस में क्या है, आधा हमने नीचे किया आधा ऊपर किया, बीच में दो नंबर बचा, क्योंकि अगर इसको भी आधा करेंगे तीन नंबर ही खत्म हो जाएगा, कुछ नहीं बचेगा। तो जब दो नंबर बचता है तो इन दोनों को जोड़ेंगे और दो से डिवाइड कर देंगे, वही आपका मीडियन हो जाएगा। मोड कैसे निकालते हैं, जो सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंटली आता हो। अभी अभी हम लोगों ने देखा है मोड मतलब जिसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा हो उसको हम लोग मोड कहते हैं। मान लीजिए कि सात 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 छः पाँच चार ऐसा है। इस केस में मोड आपका क्या है, सेवन है, यानी कि सेवन कई बार रिपीट किया है, इसीलिए इसका मोड क्या हो गया, सेवन हो गया। अब इस केस में कहा था the most appropriate measure of central tendency when data contaminated by outlier. इसका मतलब क्या हुआ, आप एक डाटा मान लीजिए आपके पास कोई डाटा है दो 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 तीन चार पाँच छः, ऐसा डाटा है। अब कह क्या रहा है कि क्या हम लोग लें, इसका क्या मेजरमेंट हम लोग लें Central Tendency कि अगर कंटामिनेट हो गया इसका आउटलेयर तो फिर भी वो वैसा ही रहे जैसा कि पहले से था। तो अगर इसका मीन निकालेंगे हम लोग तो इसमें सब जुड़ेगा two plus two plus two plus three plus four plus five plus six, और ये डिवाइड होगा one two three four five six seven, seven से। ये हो गया आपका मीन। इसका मीडियन क्या होगा, मीडियन के केस में तीन नंबर हम लोग इधर किए, तीन नंबर हम लोग इधर किए, बीच में क्या है, तीन है, तो इसका जो मीडियन होगा वो तीन होगा। और मोड क्या होगा, जो ज़्यादा बार आया है, जिसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है, ज़्यादा फ्रीक्वेंसी किसका है, दो का है, तो मोड हो गया दो।
अब क्वेश्चन ये कहता है कि अगर आउटलायर इसका जो है कंटामिनेट हो जाए, मतलब जो लास्ट में नंबर है छः और दो, अगर ये बदल जाए तो क्या बदल जाएगा। अगर छः दो में से कुछ भी बदल गया तो इसका मीन बदल जाएगा, क्योंकि हमने इसको ऐड किया है और डिवाइड किया है, तो मीन क्या हो गया, बदल गया। अगर आउटलायर कंटामिनेटेड हुआ तो इसका मीन बेकार है, यानी कि वो भी बदल जाएगा। एक टर्म देखिए मीडियन, मीडियन एक ऐसा टर्म है जो अगर यहाँ मान लीजिए चार भी हो जाए और अगर यहाँ छः भी हो जाए या चार हो जाए, इससे इस मीडियन को कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है जो हम लोगों ने निकाला है, क्योंकि मीडियन क्या है, वो मिडिल वैल्यू है, वो किसी को ऐड करने से किसी को घटाने से नहीं बना है। तो मीडियन एक ऐसा वैल्यू है जो आउटलायर के चेंज होने से नहीं चेंज होता है। मोड बदल सकता है, अगर ये दो मान लीजिए कि तीन हो जाए और ये मान लीजिए ये भी तीन हो जाए, तो तीन की फ्रीक्वेंसी तीन हो जाएगी, यानी कि इसका मोड बदल के तीन हो जाएगा, अब दो नहीं रहेगा। तो कहने का मतलब इसका आंसर क्या होगा कि कैसा Central Tendency लें कि आउटलायर चेंज भी हो जाए तो उसका Central Tendency चेंज नहीं हो। तो मीडियन ही एक ऐसा वैल्यू है जो आउटलायर के चेंज होने पे भी अपना टेंडेंसी चेंज नहीं करेगा, उसका Central Tendency वही रहेगा। तो इसका आंसर क्या होगा, मोस्ट अप्रोप्रिएट क्या है इसमें, मीडियन है। एक ऐसा Central Tendency जो साइड के नंबर के बदल जाने के बावजूद भी वो वैसा ही रहता है, वो चेंज नहीं होता है। अब अगर इतना पढ़ लिए हम लोग तो थोड़ा सा इसके रिलेशन के बारे में पढ़ लें कि मीन, मीडियन और मोड में क्या रिलेशन है। इससे डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं। तो हमने आपके लिए फॉर्मूला यहाँ पे लिखा हुआ है, mean minus mode is equal to three mean minus median, ये फॉर्मूला है और ये इसका डेरिवेटिव्स है। इसमें से कोई भी डेरिवेटिव जो आपको याद रहे, आप एक याद कर लें, उससे कोई भी डेरिवेटिव्स आप निकाल सकते हैं। एक क्वेश्चन है यहाँ पे, the mean and median of data set 24, 22 respectively, the mode of data set will be. Mean दिया है, मीडियन दिया है, मोड निकालना है, तो इसमें से किसी के भी रिलेशन से आप इसको निकाल सकते हैं। सबसे आसान अगर मान लीजिए हम ये लें mode is equal to three median minus two mean, तो इसका आंसर निकल जाएगा। क्या हो जाएगा, three median minus two mean, three median और two mean is equal to eighteen, तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, दो, इसका आंसर दो हो जाएगा। अगर इतना आप कर लिए अच्छे से, आप पूरा वीडियो में है, सारे क्वेश्चंस को देखे हैं, तो दावे के साथ कह सकते हैं कि इससे दो से तीन क्वेश्चंस आपका कंप्लीटली फिनिश हो गया, लग गया आपका। अब आपको इसके लिए पढ़ने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। अगर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए।
ICMR या अलग नेट JRF, जो भी नेट JRF है उससे रिलेटेड codon Biology पे वीडियो आता रहता है और codon Biology अपना एक लेक्चर सीरीज़ और बुक सीरीज़ निकालता है। जैसे ICMR के लिए भी हमारा बुक सीरीज़ आ गया है Sarthi to ICMR, जिसमें से ICMR सेक्शन ए का कैप्सूल निकला हुआ है Sarthi to ICMR 2022 section A के लिए, जिसमें कि जो चीज़ें हमने पढ़ा अभी STATISTICS के बारे में, बायोस्टेट के बारे में, इससे रिलेटेड एक एक टॉपिक शुरू से लेके जितना हमने पिछले वीडियो में बताया था कौन कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है, वो ए टू जेड टॉपिक एक एक करके समझाया गया है और उससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं उसको सॉल्व किए गए हैं। और इसके बाद भी जो आने वाला क्वेश्चंस है, जो सजेस्टेड क्वेश्चंस हैं, वो आपको बनाने के लिए उसमें मिल जाएंगे, सिंपल क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो ये बुक लॉन्च हो गया है और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, वेबसाइट पर अवेलेबल है, आप जाइए और वहाँ से इसको परचेज कर सकते हैं। अगर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। अगर आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए और अगर आपको कोई पर्सनल हेल्प चाहिए या कोई आपको मदद चाहिए कि कैसे प्रिपरेशन करना है ICMR के बारे में या और CSIR DBT के बारे में, तो आप हमें व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर यहाँ दिया हुआ है। और अगर आपको ब्लॉग जानना है, कुछ चीज़ें, अगर नोटिफिकेशन आपको ऑन रखना है तो आप हमारे वेबसाइट पे भी विजिट कर सकते हैं W W dot inventive educare dot in slash codon biology. Thank you so much for watching this video.